हेलो दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम gk के 20 बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आपके लिए लेकर आए हैं। तो आइए बिना किसी देरी के बढ़ते हैं अपने पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न है, सबसे प्रबल अपचायक कौन सा है? लिथियम सबसे प्रबल अपचायक है। संसद द्वारा आपातकाल की उद्घोषणा का अनुमोदन कितनी अवधि के अंतराल में होना आवश्यक है? एक माह के अंतराल में होना आवश्यक है। जैव विविधता का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष किस वर्ष को घोषित किया गया था? 20 दिसंबर 2006 में वर्ष 2010 को जैव विविधता का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया था। मनुष्यों ने स्थायी आवास बनाना किस काल में प्रारंभ किया? नवपाषाण काल में मनुष्यों ने स्थायी आवास बनाना प्रारंभ किया। रेड क्रॉस सोसाइटी को कितनी बार शांति का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया? तीन बार रेड क्रॉस सोसाइटी को शांति का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है। इंग्लैंड, वेल्स तथा स्कॉटलैंड को सम्मिलित रूप से क्या कहा जाता है? ग्रेट ब्रिटेन कहा जाता है। फ्री जोन्स शब्द किस खेल से संबद्ध है? खो खो से संबद्ध है फ्री जोन्स शब्द। महिंद्रा समूह एवं एवं रिको के सहयोग से कहाँ विशेष आर्थिक क्षेत्र स्थापित किए गए हैं? जयपुर, राजस्थान में महिंद्रा समूह एवं रिको के सहयोग से विशेष आर्थिक क्षेत्र स्थापित किए गए हैं। किसने पाटलिपुत्र का नामकरण पटना किया? शेरशाह ने पाटलिपुत्र का नामकरण पटना किया। केन्या की नोबेल पुरस्कार विजेता वंगारी मथाई किस क्षेत्र में योगदान के लिए जानी जाती हैं? धारणीय विकास के लिए। एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप कितना होता है? अट्ठानबे दशमलव छह डिग्री फारेनहाइट एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप होता है। राज्य में आपातकाल के समय राज्य का शासन किसके हाथ में रहता है? राष्ट्रपति के हाथ में रहता है राज्य का शासन आपातकाल के समय। कृत्रिम गर्भाधान के लिए बैलों के वीर्य को किसमें रखा जाता है? द्रव नाइट्रोजन में रखा जाता है। जब्ती प्रणाली का जन्मदाता किसे माना जाता है? टोडरमल को जब्ती प्रणाली का जन्मदाता माना जाता है। उन्नीस सौ उनहत्तर में अर्थशास्त्र में किन्हें प्रथम अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया? रेगनर फ्रिस्क एवं जॉन टिम्बरगेन को नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया उन्नीस सौ उनहत्तर में अर्थशास्त्र का। विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? नील नदी विश्व की सबसे लंबी नदी है। मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? बारह जोड़े होते हैं मनुष्य के शरीर में पसलियों के।
भारत से रत्नों व आभूषणों का सबसे बड़ा क्रेता देश कौन सा है? संयुक्त राज्य अमेरिका भारत से रत्नों व आभूषणों का सबसे बड़ा क्रेता देश है। शेरशाह की मृत्यु कब हुई थी? 22 मई 1545 को शेरशाह की मृत्यु हुई। प्रथम श्रेणी के कौन क्रिकेट खिलाड़ी एकमात्र नोबेल पुरस्कार विजेता खिलाड़ी बने? सैमुअल बेकेट प्रथम श्रेणी के एकमात्र खिलाड़ी हैं जो कि नोबेल पुरस्कार विजेता बने। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के 20 बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। जल्द ही आपसे मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।